दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज इस वीडियो में आपको बताएंगे State Bank of India का क्योफी फरम कैसे बढ़े तो दोस्तों अगर आप भी क्योफी फरम बढ़ना सीखना चाते हैं अगर आपको भरना नहीं आता है तो इस वीडियो को पूरा देख लिजिएगा क्योंकि इस वीडियो में आपको step by step बताएंगे कहां पर क्या भरना है तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तो फरम में सबसब पहले उपर में आपको अपना ब्रांच का नाम फिल करना होता है तो यहां पर आपको अपना ब्रांच का नाम बद देना है डाल देना है उसके बाद यहां पर आप देख सकते हैं एक नंबर में यहां पर दिया हुआ है प्रस्नल डिटियल में आपको अपने नाम फिल कर देना है डाल देना है उसके बाद अगर आपका नाम में कोई मीडियल नाम आता है तो आपको इसमें भरना है नहीं तो इसे बलेंक छोड़ देना है उसके बाद आपको यहां पर लास्ट नाम फिल कर देना है इसमें भर लेना है उसके बाद आपको है अपका रेसिदेंट है इसамन जो ऑफसन दिया हूआ है रे संद आपको पर करता है अपको आपका ब्यूकर चाहिब पुछा है यहां पर अपकाऑफान काम करते हैं इस जो कोई भी काम करते होंगे यहां तो अगर आप इन में से कोई भी नहीं है तो अगर आप यह सबसे नहीं करना चाहते हैं तो आपके लिए तो यहां पर ऑदर का मिद जाएगा इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है उसके अगर नेक्स्ट में अपके यहा पर एक अप्सिन मिलेगा यसो दो सब्सक्राइब कि लुखें पर यहां पर कुछ नहीं करना है इससे दोस्तेल में present चलाय से खाले सिस्टान इंपना कि सद्वें आपको स्भूझश दुनर खाकर दने हसा को दोस्तों भीस दानोर , सब्सकित करें ल件 यह रग्या कटार की यह व्यमिशा थे स्चिकटार सय है। सब्सक्राइब ऐसे फीदध करते हैं कर देना है ुशक्राइस लेक्स को आसली जबहान रखके 그거 है है थाल प्रस्लीना करते हैं है सब्सक्रटीक करते हैं तो आप को यह काइशन पुरु में नहीं है इसे आपको ऐसे होतना है केवाल आपको यह अधार काड़ और प्रेंग काड़ दो ही आपको नमबर देना है इसी से आपका क्यों कम्प्लीट हो जाएदा तो दोस्तों उसके बाद आपको यहां पर नेक्स्ट में देखिए आप तीन नमबर में दिया हुआ है करेंट इन पार्मारेंट एड़ेंट नहाँ पर फिल्ट करने के लिए ति हैं आपको यह जो चेकन नमबर में दिया हुआ हैwar residential इसी पर आपको इस पर सेकर्ण ON तो आपको फिर से इसमें नमबर डालना होगा उसके बाद आपको पूरा डिटील आपको अपना पूरा भर देना है इड्रेस आपको पूरा पूरा अपना एड्रेस फिल कर देना है उसके बाद आपको अपने यहां से आपको अपना पीन कोड सेलेट करना है यहां पर डाल द ना है उसके बाद देखिए यहाँ पर next में है 3.2 में यहाँ पर है correspondence address and local address अगर आपका correspondence address और current address दूने सेम है तो आपको जो इसमें अपना address फिल किये है वही वाला same to same इसमें फिल कर देना है उसके बाद next में यहाँ चाल नमबर में देखिए बता रहा है content details इसमें आपको कुछ नहीं करना है आपको यहाँ पर mobile number का option में लेगा के वाल mobile number इस वाले box में आपको fill कर देना है उसके बाद आप चाहे तो email ID देना चाहते है तो इसमें दे सकते है उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है ऐसे ही छोड़ देना है जोस्तों इसके बाद ठेटे लेका पिर्लकरदकार न पर सब्सक्राइट देना है और याप को अपने सीङनेचर का द आप्स न लगाते हें तो यहाँ पर आपको अपना उंठार का निसान लगा पिन काट का कॉपी लेकर के अपने बैंक में जाना है और इसे जामा कर देना है वहाँ पर आपको आपका फिंगर लिया जाए जाए जा उसके बाद आपका केवासी कंपलीट हो जाएगा उमिद करता हूँ यह वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी अगर वीडियो पसं दोस्तों के पास सेर करिया और कोई भी कनफीजन हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं